साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है कि लोभ लालच विनाश का कारण बनता है। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, कालंदी के महापंडित कौतस स्नान करके भगवती उषा का वंदन कर रहे थे। एक घड़ियाल उन्हें काफ़ी दूर से देख रहा था, किंतु कौतस ऐसी ऊंची और सुदृढ़ शिला पर बैठे थे कि घड़ियाल तो वहां तक पहुंच भी नहीं सकता था। इसीलिए घड़ियाल ने युक्ति से काम लिया। यमुना की तलहटी से रतन का ढेर उठाकर घड़ियाल ने ऊपर की ओर उछाला। मोतियों का ढेर कौतस के आसपास जाकर बिखर गया। कौतस ने चारों ओर बिखरे मोती और मणि मुक्ताएं देखी तो कौतस के अंतःकरण में छुपा हुआ उनका लोभ लालच जाग गया। मन में विलासितापूर्ण जीवन के चित्र बनने लग गए। कोई और ना आ जाए इस डर से कौतस जल्दी जल्दी वो रतन बीन कर अपने अधोवस्त्रों में रखने लगे। अब घड़ियाल को मौका मिल गया। जल से ऊपर शीश निकाल कर उसने कहा, आचार्य श्रेष्ठ, आपके दर्शन करके कृत्य कृत्य हो गया। यह तो मेरी तुच्छ भेंट थी। आपको जल्दी न हो तो आप मुझे त्रिवेणी तक पहुंचा दें, मैं वहां का रास्ता नहीं जानता। यदि इस पुण्य कार्य में आप मेरी मदद करें तो मैं इन तुच्छ मोतियों से भी बढ़कर पांच मुक्ता हार आपको दे सकता हूँ। अब कौतस के तो हर्ष का ठिकाना ना रहा। उन्होंने घड़ियाल का प्रस्ताव सहर्ष स्वीकार कर लिया। वह त्रिवेणी तक ले चलने को सहमत हो गए। क्षणिक लाभ और लालच ने कौतस का विवेक नष्ट कर दिया। घड़ियाल ने उन्हें सादर पीठ पर बिठाया और वहां से चल पड़ा। अभी वह सौ गज चलकर बीच धार में पहुंच ही रहा था कि घड़ियाल को हंसी आ गई। घड़ियाल को हंसता देखकर कौतस ने पूछा, तात, असमय ये आपकी हंसी का रहस्य क्या है? घड़ियाल एक बार फिर से जोर से हंसा और फिर दार्शनिक जैसी मुद्रा बनाकर बोला, आचार्य श्रेष्ठ, आप जीवन भर दूसरों को उपदेश देते रहे कि विनाश सांसारिक आकर्षण के रूप में आता है, क्षणिक तुष्टि भी प्रदान करता है, पर एक बार मनुष्य को अपने शिकंजे में आने पर वासनाएं मनुष्य को वहां ले जाती हैं जहां सिवाय विनाश के कुछ नहीं होता। दूसरों को उपदेश देने के बाद भी तुम ये रहस्य ना समझ सके और आज एक लालच ने ही तुम्हें सर्वनाश के पास पहुंचा दिया। ये कहकर घड़ियाल ने कौतस को उछाला और एक ही क्षण में उधरस्त कर लिया, यानी घड़ियाल ने कौतस को मार डाला। साध संगत जी, सच है, संसारिक आकर्षणों में जो अडिग नहीं रह सकता, वासनाएं उसे उसी तरह से खा जाती हैं जैसे कौतस को घड़ियाल ने धोखा देकर चट कर लिया। इसीलिए तो तुलसीदास जी ने भी कहा है, पर उपदेश कुशल बहु तेरे, जे आचरहिम ते नर न घनेरे। साध संगत जी, लालच, लोभ और अहंकार ही विनाश का कारण बनता है। एक बार की बात है कि एक बहू ने गलती से यज्ञ वेदी में थूक दिया। वो सफाई कर रही थी, उसके मुंह में सुपारी थी, आलस में पीक आया तो उसने वेदी में ही थूक दिया। पर उसे ये देखकर आश्चर्य हुआ कि उसका जो थूक था वो स्वर्ण में बदल गया। अब तो प्रतिदिन वो जानबूझकर वेदी में थूकने लगी और उसके पास धीरे धीरे स्वर्ण बढ़ने लगा। महिलाओं में बात तेजी से फैलती है। कई और महिलाएं भी अपने अपने घर में बनी यज्ञ वेदी में थूक थूक कर सोना उत्पादन करने लगी। धीरे धीरे ये पूरे गांव में सामान्य चलन हो गया, सिवाय एक महिला के। उस महिला को भी दूसरी महिलाओं ने उकसाया, समझाया कि अरे तू क्यों नहीं थूकती। वो महिला बोली, बात यह है कि मैं अपने पति की अनुमति के बिना ये काम हरगिज नहीं करूंगी और जहाँ तक मुझे ज्ञात है कि मेरे पति इसकी अनुमति नहीं देंगे। किंतु ग्रामीण महिलाओं ने ऐसा वातावरण बनाया कि आखिर उसने एक रात डरते डरते अपने पति से पूछ ही लिया। पति ने कहा, खबरदार जो ऐसा किया, यज्ञ वेदी क्या थूकने की जगह है? पति की विनम्रतापूर्वक चेतावनी के आगे बेबस वो महिला चुप हो गई। पर जैसा वातावरण था और जो चर्चाएं होती थी उनसे वह साध्वी स्त्री बहुत व्यथित रहने लगी। खासकर से उसके सूने गले को लक्ष्य कर अन्य स्त्रियां अपने नए नए कंठहार दिखाती तो वो महिला परेशान हो जाती। पति की व्यवस्था और स्त्रियों के उल्हाने उसे धर्म संकट में डाल देते। वो सोचती कि शायद ही मेरा दुर्भाग्य है अथवा कोई पूर्व जन्म का पाप है कि एक सती स्त्री होते हुए भी मुझे एक रत्ती भर सोने के लिए तरसना पड़ता है। शायद यह मेरे पति का गलत निर्णय है। अरे इस धर्माचरण में मुझे मिला ही क्या है? जिस नियम के पालन से दिल कष्ट पाता रहे उसका पालन मैं क्यों करूं? अब हुआ ये कि वो औरत बीमार रहने लगी। उसका पति इस रोग को जान गया। उन्होंने एक दिन ब्रह्म मुहूर्त में ही सपरिवार गांव छोड़ने का निश्चय किया। गाड़ी में सारा सामान डालकर वो रवाना हो गए। सूर्योदय से पहले ही वो बहुत दूर निकल जाना चाहते थे, किंतु ये क्या, जैसे ही वो परिवार गांव की सीमा से बाहर निकला, पीछे भयानक विस्फोट हुआ। पूरा गांव धू धू कर जल रहा था। सज्जन दंपति अवाक रह गए और उस महिला को अपने पति का महत्व समझ में आ गया। वास्तव में इतने दिन गांव बच रहा था तो केवल इस कारण से कि उसका पुण्यात्मा परिवार गांव की परिधि में था। साध संगत जी, धर्माचरण करते रहें। कुछ पाने के लालच में इंसान बहुत कुछ खो बैठता है, इसीलिए लालच से बचें, लोभ से बचें। ना जाने किसके भाग्य से आपका जीवन सुखमय और सुरक्षित है। परहित धर्म का भी पालन करते रहिए, क्योंकि व्यक्तिगत स्वार्थ पतन का कारण बनता है। साध संगत जी, इंसानी फितरत है कि जब जब हम तरक्की करने लगते हैं तो हमारे मन में घमंड और लोभ लालच दोनों बढ़ जाती हैं। घमंड और लालच की शुरुआत जिस दिन से हमारे मन में होती है बस ये समझिए कि उसी दिन से हमारा पतन भी शुरू हो जाता है। धीरे धीरे हम अपनों से दूर होते जाते हैं और हमसे आर्थिक रूप से कमज़ोर छोटे व्यक्तियों को घृणा भरी निगाहों से हम देखने लगते हैं। धीरे धीरे हम अपने पतन की ओर अग्रसर होते चले जाते हैं। हमें ये भी महसूस नहीं हो रहा होता कि हम अपने परिवार यानी आने वाली पीढ़ी के लिए विनाश का कारण बन रहे हैं। कुछ ही वर्षों में, चाहे पाँच साल, दस साल या पंद्रह साल के बाद, जब हम पर कोई विपदा आती है तो वही छोटे जिन्हें हम घृणा भरी निगाहों से देखते थे, वह भी हमसे इतना दूर चले जाते हैं कि हमारी और हमारे बाद आने वाली पीढ़ी की कोई मदद नहीं करना चाहता। क्योंकि जब हम घमंड और लालच में चूर थे तब हमने भी इंसान को इंसान नहीं समझा था। ईश्वर की लाठी बेआवाज है, इसीलिए अपने कर्मों को सोच समझ कर करना चाहिए। जो अपने हैं अपने ही रहते हैं, परंतु हमारे लालच और लोभ की वजह से वो हमसे कोसों दूर चले जाते हैं। साध संगत जी, पैसा और प्रतिष्ठान तो हर व्यक्ति के पास आता ही है, उसे कोई रोक नहीं सकता, परंतु वही एक समय है जब हम अपनों को साथ लेकर चलें। साध संगत जी, एक चींटी अपने मुंह में चावल लेकर जा रही थी, चलते चलते उसको रास्ते में दाल मिल गई। अब चींटी को दाल लेने की भी इच्छा हुई, लेकिन चावल मुंह में रखने पर दाल कैसे मिलेगी? दाल लेने को जाती है तो चावल नहीं मिलता। अब चींटी का तो दोनों को ही लेने का प्रयास था। तो कबीर जी ने कहा, दो ना मिले एक ले, चावल हो या दाल। कबीर दास जी के नाम से कहे जाने वाले इस दोहे का भाव यही है कि हमारी हालत भी उस चींटी जैसी ही तो है। हम भी संसार के विषय भोगों में फंसकर अतृप्त ही रहते हैं। एक चीज़ मिलती है तो चाहते हैं दूसरी भी मिल जाए, दूसरी मिलती है तो इच्छा होती है कि तीसरी भी मिल जाए। ये परंपरा बंद नहीं होती और हमारा संसार से जाने का समय आ जाता है। यह हमारा मोह है, लोभ है। हमको लोहा मिलता है किंतु हम सोने के पीछे लगते हैं, पारस की खोज करते हैं ताकि लोहे को हम सोना बना लें। काम, क्रोध, लोभ ये तीनों प्रकार के नरक के द्वार हैं। ये आत्मा का नाश करने वाले हैं और ये हमें अधोगति में ले जाने वाले हैं, इसीलिए इन तीनों को त्यागना चाहिए। इसीलिए कभी भी किसी प्रकार के लोभ में फंसकर अपना नुकसान ना करें, क्योंकि लोभ तो विनाश का कारण बनता ही है। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, सेवा सिमरन सत्संग कीजिए, सतगुरु माता जी के चरणों से जुड़े रहिए, प्रेम से बोलिए धन nirankar ji.